हेलो एवरीवन, जय हिंद सभी लोगों को। क्या हाल चाल सबके, कैसे हो सारे के सारे। और यार यहाँ पर एक बहुत बड़ी चिंता का विषय बन चुका है अपना Indian train simulator का जो update है। कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा चिंता हो रही है, update नहीं आ रहा है तो उनकी यहाँ पर ज़िंदगी नहीं चल रही है और क्या कहते हैं, रह नहीं पा रहे हैं, जी नहीं पा रहे हैं बिना update के। तो उसी के बारे में आज थोड़ी चर्चा करेंगे और बात करेंगे कि अपना जो update है ये क्यों डिले होता जा रहा है। इसका भी रीज़न आज मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर दूँगा। क्या रीज़न है, किस लिए update नहीं आ रहा है, जानबूझ के update नहीं दिया जा रहा है या इसके पीछे कोई रीज़न है। तो यार इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो VIDEO को लाइक ज़रूर कर देना और शेयर कर देना VIDEO को, ताकि और लोगों को पता चल जाए कि अपना जो update है वो भी क्यों नहीं आ रहा है। और चैनल पे नए हो और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ वो बगल वाले बेल आइकन को भी ऑन कर लेना। तो अभी हम आगे बढ़ते हैं। तो यार यहाँ पर सबसे पहले update आए ना आए उसकी बात अलग है, लेकिन यहाँ पर मैं एक छोटी-छोटी बात बताना चाहता हूँ। सबसे पहली बात कि पहले से ही update नहीं आ रहा था और वहाँ पर डिले होता गया, डिले होता गया, अल्फ़ा आए, छः आया, फिर अब ये भी हो रहा है कि सातवां आएगा, तो सातवां तो आएगा नहीं, और तो अल्फ़ा आते गए, फिर अभी होली के बाद अभी एक बार और अपना सिक्स्थ update आया था अल्फ़ा का। तो ये बात तो अलग थी, वहाँ पे थोड़ा वहाँ पे पेशेंस हो रहा था सबका, लेकिन अभी क्या है कि सबका पेशेंस हो चुका है ख़त्म और अब यहाँ पे गालियाँ देनी शुरू कर दी हैं। तो देखो गाली भाई देते रहो, कोई फ़ायदा नहीं है भाई, गाली दोगे तो खाओगे, अब चाहे इसमें मानो बुरा मानो अच्छा मानो तुम्हारे ऊपर है। लेकिन भाई जिसने गाली दी उसने वो उसी तरह से उसको ट्रीट भी किया गया, और मुझे मालूम है कि वो VIDEO देख भी रहा है या फिर नहीं देख रहा है। लेकिन ये मत सोचो कि भाई गाली दे दोगे और update आ जाएगा और ऐसे कर लोगे तो भाई कोई फ़ायदा नहीं है। देखो गाली दोगे तुम्हें भी उसी तरह से ट्रीट किया जाएगा, ये मत सोचो। तो जिन लोगों ने भाई गाली दी उन लोगों ने भाई उसी तरह से उनको ट्रीट किया गया, और जो लोग भाई सपोर्ट कर रहे हैं उनके लिए भी अभी भी यहाँ पर काम जारी है सबके लिए। हाइब्रोटेक्टिव अपना अलग अलग लगा हुआ है, यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन मिली रही है। तो यार यहाँ पर पिछले दो तीन दिन से मैं अपने whatsapp group पे देख रहा था कि यहाँ पर कुछ लोग गाली पे गाली और update क्यों नहीं आ रहा है, ये ऐसे वो ऐसे गाली गाली। तो मैंने एक दो दिन इग्नोर किया यार, फिर मैंने सोचा कि ये ग्रुप की जो अपनी लिंक है वही रीसेट कर दी जाए, ना कोई नया बंदा ज्वाइन होगा और ना तो यहाँ पर ग्रुप पे ये सब होगा। तो अभी फ़िलहाल अपने ग्रुप की जो लिंक है वो रीसेट हो चुकी है, तो जिन लोगों को ज्वाइन करना था वो पहले ही ज्वाइन कर चुके हैं, और बाकी की बातें अब यहीं अपने यूट्यूब के कमेंट सेक्शन पर ही होगी। दूसरी बात यार, यहाँ पर ये गाली वाली लिखने की ज़रूरत नहीं है। देखो अगर तुम गाली लिखोगे तो इसमें तुम्हारा भी नुकसान है, मेरा तो नुकसान भाई कुछ नहीं है, तुम गाली लिख के चले जाओगे तुम्हारा ही नुकसान होने वाला है इसमें बाद में, फिर तुम्हें यार कुछ अलग ही तरीके से ट्रीट किया जाएगा, फिर उसमें कोई फ़ायदा नहीं है। इससे यार ये होगी कि यार ये यूट्यूबर है ये ऐसा कर रहा है, तो इसमें देखो कोई फ़ायदा नहीं है ये सब करने से। तो इससे अच्छा यार कि थोड़ा सा पेशेंस और रखो, update का इंतज़ार करो। और अब यहाँ पर मैं तुमको बता दूँ कि अपना update क्यों नहीं आ रहा है।
अब देखो भाई, अपना जो कैरियर मोड आया है उसमें डेवलपर का ये कहना है कि किसी को कुछ सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रही है। अल्फ़ा अपडेट आया तो वो एक मीटिंग हुई, मीटिंग में ये पता चला कि भाई अपना जो अल्फ़ा अपडेट है उसमें कुछ कुछ मिस्टेक्स हैं, वो अभी बीटा में रिलीज़ करने के लिए या फिर पब्लिक में रिलीज़ करने के लिए नहीं है। ये बीच में हुआ था कि यहाँ जो अपना अपडेट है वो रेडी हो चुका है रोल आउट होने के लिए। बीच में एक बार रोल आउट किया गया पर वहाँ पर वो अपडेट नहीं हुआ due to some technical issues. तो फिर वहाँ पर ये डिसाइड किया कि यहाँ पर कुछ मिस्टेक्स हैं उन्हें सही किया जाए। अब मिस्टेक्स कौन सी हैं, आपका जो कैरियर मोड है उसमें वहाँ पर उन्होंने कुछ नई चीज़ें ऐड कर रहे हैं, या तो वो एक नया कोच भी ला रहे हैं, ये तो पता नहीं, कोच तो नहीं ला रहे, लेकिन वहाँ पर वो कैरियर मोड को और अच्छा बना रहे हैं और वहाँ पर एक दो चीज़ें और ऐड कर रहे हैं। तो इस वजह से आपको यहाँ पर बीटा का अपडेट शायद नेक्स्ट अपडेट में देखने को, यानी कि नेक्स्ट हफ्ते आपको देखने को मिल जाए। अगले हफ्ते तक आपको बीटा का अपडेट देखने को मिल सकता है। और यार यहाँ पर भी उन्होंने अभी मे बी का यूज़ किया है और मे बी का मतलब यार अभी भी कह नहीं सकते पूरी अच्छी तरीके से कि कब काम पूरा होगा और कब अपडेट आएगा। और जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया था कि इतना जो अपडेट है एक साथ देने में लग सकता है थोड़ा टाइम, इसलिए वहाँ पे उन्होंने रोल आउट किया था, लेकिन वहाँ पर वो अपलोड अच्छे से नहीं हुआ और वहाँ पर अपडेट नहीं आ पाया। यही मेन रीज़न है दो छोटे छोटे कि अपना जो अपडेट है वो बहुत ज़्यादा है, वो आएगा एक साथ कंबाइन होकर बीटा में। और दूसरा रीज़न कि वहाँ पर कुछ और नए चेंजेस वहाँ पर कैरियर मोड में किए जा रहे हैं अपने गेम में, जिससे कि यार आपको गेम जो है अपना अच्छा मिल सके। अपडेट तो यार भी मिल जाएगा पर सड़ा गला गेम लेके कोई फ़ायदा है नहीं, इसलिए अच्छा गेम लो, देर से लो, वही ज़्यादा फ़ायदा है। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको अपडेट का इंतज़ार करना पड़ेगा, साथ ही साथ आपको पब्लिक भी थोड़े दिन में मिल जाएगा। तो यार आज की इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं, और जो मैंने बात बोली उसका भाई बुरा लगे तो कोई बात नहीं, बुरा लगना चाहिए। एक दो लोग हैं वो समझ गए हैं कि इनको बुरा लगना है, और भाई जिनको बुरा नहीं लगना है वो तो है ही, वो तो पेशेंस कर ही रहे हैं, कमेंट भी कर रहे हैं अच्छे अच्छे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। जिनको भाई बुरा लग रहा है वो उस वीडियो को छोड़ के डिसलाइक करके यहाँ पे अनसब्सक्राइब करके अभी चैनल को जा सकता है, वहाँ पे मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरे को यार देखो पाँच छः लोगों को ये इन्फॉर्मेशन पहुँचानी है, उन्हीं पाँच छः लोगों तक पहुँच जाए मेरे लिए बहुत है, लेकिन यहाँ पर ये गाली वाली भाई नहीं चलेगी, तो अभी थोड़ा आप समझो। और मिलते हैं फिर आपसे अगली वीडियो में, और आगे मैं आपके लिए लाने वाला हूँ अपना एक अपना नया ट्रिक मैं यहाँ पर मैंने निकाला है, और वहाँ पर मैं आपको पूरा अपना Indian train simulator अनलॉक करके देने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना, आगे आपको वो वीडियो मिल जाएगी। तो मिलते हैं फिर आपसे अगली वीडियो में, जय हिंद।